Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूं आपकी होस्ट रश्मि। आज मैं आप लोगों को एक ऐसे यूनिक स्पाइस प्लांट के बारे में बताऊंगी, उसे लगाना दिखाऊंगी और किस तरह से उसकी केयर करते हैं। इसे लगा करके आप 5 स्पाइस को एक ही प्लांट में फील कर पाएंगे। एक ही उसका जो पत्ता होता है उसमें इतना फ्लेवर भरा हुआ होता है कि 5 की जगह वो एक प्लांट ही आपकी नीड फुलफिल कर देगा। वो क्या है, जैसे लौंग है, इलायची है, दालचीनी, तेजपत्ता, जायफल, ये जो इस तरह की जो खुशबू वाले जो आपके किचन में जो अरोमा होता है इन स्पाइसेस का, वो सब का कॉम्बिनेशन बस एक प्लांट है। उसे ऑल स्पाइस प्लांट के नाम से जाना जाता है। तो मैं बहुत दिनों से नर्सरी में ये प्लांट ढूंढ रही थी, मुझे मिल नहीं रहा था। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि एक तरह का प्लांट डेवलप होता है तो सारी नर्सरी में आपको दिखाई देने लगता है। तो अगर आप लोगों के साथ भी ऐसा है, आप चाहते हैं ये प्लांट लगाना, तो अभी नर्सरी विजिट करें और आप वो प्लांट ला पाएंगे, लगा पाएंगे अपने गार्डन में। तो चलिए देखते हैं कि किस तरह से हमें उसकी केयर करनी है, किस तरह से हमें उसकी मिट्टी बनानी है। चलते हैं हमारी वीडियो में। प्लांट है, छोटा सा प्लांट है और ये ऑल स्पाइस प्लांट के नाम से जाना जाता है। जब आप नर्सरी में जाएंगे तो उसे बोलेंगे कि मुझे ऑल स्पाइस का प्लांट चाहिए, तो वो आपको ये प्लांट देगा। और जब आप इसकी एक पत्ती को तोड़ करके इसे मसलेंगे तो आपको वो सारे फ्लेवर जो हमारे इलायची में, जायफल में, तेजपत्ता में आता है, वो इसमें भी आपको दिखेगा। पत्ते को ध्यान से देखें, ये कुछ इस तरह के ग्लॉसी चिकने से होते हैं और इस तरह से आप इसे पहचान पाएंगे जब आप नर्सरी में जाएंगे। तो ऐसा ना हो कि आजकल नर्सरी वाले ऐसा भी करते हैं कि आपको कोई और प्लांट दे देंगे मिलता जुलता, ये चीज़ें होती हैं। तो आप इस तरह की चीज़ों से बच सकते हैं अगर आप ध्यान से इस पौधे को देखें। और सबसे मुझे इस पौधे की सबसे यही खासियत है कि इसकी पत्ती को हल्का सा बहुत एरोमा होता है इसमें। और चूंकि ये ट्रॉपिकल इलाके का प्लांट है, कोई भी प्लांट आप ले लें, वो चाहे दालचीनी हो या फिर लौंग हो, ये जितने भी स्पाइसेस हैं ये आपको साउथ इंडिया में देखेंगे, वहाँ का जो क्लाइमेट होता है इसके लिए बहुत सूटेबल होता है। लेकिन अभी ये जो ऑल स्पाइसेस वाली ये जो वैरायटी निकली है, तो ये हॉट क्लाइमेट वाले एरिया में जहाँ खुश्क रहता है मौसम, वहाँ भी बहुत अच्छे से चलते हैं। लेकिन इसमें कुछ बातों का आपको ख्याल रखना होगा, तभी सालों साल आपके गार्डन में ये रह पाएगा। इसमें सबसे बड़ी चीज़ है, हमें इसकी जो मिट्टी बनानी है वो ऐसी बनानी है जिसमें मॉइस्चर हमेशा मेंटेन रहे। और ये जैसे ठंडे इलाके होते हैं, जैसे मैं जहाँ रहती हूँ यहाँ बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है, तो ऐसे सिचुएशन में आपको इसे शेडी प्लेस अवेलेबल कराना पड़ेगा। और 50 डिग्री टेम्परेचर में जहाँ लू चलती है, खुश्क हवा चलती है, उस वक्त आपको इसको शेडी प्लेस में बचा के रखना होगा। ये दो एक्सट्रीम क्लाइमेट में अगर आपने इस प्लांट को बचा लिया थोड़ी सी देखभाल में, तो आपके यहाँ ये सालों भर रहेगा। अब सबसे पहले मैं इसकी मिट्टी देख लेती हूँ। मिट्टी हम देखेंगे कि किस तरह से तैयार होती है और कितने बड़े गमले में मैं इसे लगा रही हूँ। देखें, ये प्लांट मेरा करीब 2 फीट का प्लांट है और इसे अभी मैं इस 12 इंच के गमले में लगाऊंगी। देखें, और सबसे पहले मैं इसकी मिट्टी निकाल लेती हूँ। मिट्टी मेरे गार्डन की है और देखें इसमें चींटियाँ आजकल बहुत परेशान कर रही हैं, तो चींटियों के लिए भी हमें सॉल्यूशन ढूंढना होगा। ज़्यादा हो जाने पे ये परेशानी का कारण बन जाती हैं। तो देखें, सबसे पहले देखें ड्रेनेज होल बहुत बढ़िया रखना है, क्योंकि पानी जमेगा तो इसके रूट खराब हो जाएंगे। क्योंकि अभी से 2 साल पहले मेरे पास तेजपत्ता का एक बहुत बढ़िया प्लांट था, जो मैंने आप लोगों को कभी दिखाया भी होगा। बारिश के मौसम में मैं कहीं चली गई थी और उसमें थोड़ा सा पानी का मॉइस्चर ज़्यादा रह गया था, जिसकी वजह से वो मेरा प्लांट खराब हो गया। जबकि वो इतना बढ़िया प्लांट था तेजपत्ता का कि उसमें फ्लावर भी आते थे और छोटी छोटी बेरियां भी बनती थी। इतना मैच्योर प्लांट भी पानी की वजह से खराब हो गया। तो आपको ड्रेनेज सिस्टम बहुत बढ़िया रखना है। इसका मिट्टी ऐसी रखनी है जिसमें आप एक बार पानी दें तो ड्रेनेज होल से बाहर निकल जाए। पोरस मिट्टी बनाने के लिए सबसे अच्छा उपाय है कि हम अपने मिट्टी में सैंड मिला लें। तो आप एक पार्ट अगर अपनी मिट्टी लेते हैं, मेरे पास ये बहुत ज़्यादा मिट्टी है, मैंने साइड कर दिया है, उसमें ये देखें एक भाग मैं इसमें 20% के करीब ये सैंड मिला लूँगी। तो देखें, इससे आपकी मिट्टी बहुत अच्छी और पोरस बन जाएगी। इसके बाद देखिए मेरी मिट्टी में चींटियां कितनी हैं। ये इसके अंडे देने का टाइम है। इस समय क्लाइमेट बहुत अच्छा होता है तो इस तरह से आपको चींटियां दिखेंगी। तो इन चींटियों को भगाने के लिए नीम खली सफिशिएंट है। अच्छे से इसे मिट्टी में मिला देंगे तो ये चींटियां जो छोटे मोटे कीड़े मकोड़े होते हैं, जो जब ज़्यादा तादाद में हो जाते हैं तो आपकी रूट को खाने लगते हैं, अंडे दे देते हैं, उससे बहुत सारे प्रॉब्लम क्रिएट होने लगते हैं। तो इस तरह से हम 2 मुट्ठी इसमें नीम खली भी डाल देंगे, सारी चींटियां भाग जाएंगी। और ये वर्मी कंपोस्ट, ये भी 20 to 30% हम इसमें ऐड कर लेंगे। तो देखेंगे चूंकि ये इसमें पत्ते पत्ते हैं और ग्रोथ इसकी हमें चाहिए, इसलिए हम वर्मी कंपोस्ट अच्छे से इसमें मिला लेंगे। और मेरा ये प्लांट 15-20 दिन पहले मैं नर्सरी से लेके आई थी, तो 15-20 दिन तक इसको यूं ही रखा है मैंने ताकि ये सेट हो जाए।
नर्सरी से तुरंत लाके प्लांट ना लगाएं, क्योंकि प्लांट स्ट्रेस में चला जाता है और उसके बाद हो सकता है कि वो ख़राब हो जाए। ज़्यादातर शिकायतें आप लोगों की यही होती हैं कि हमने नर्सरी से लेके हम प्लांट लेके आए थे और वो हमारा ज़्यादा दिन चला नहीं, सारी पत्तियां धीरे धीरे सूखने लगती हैं और प्लांट पूरा ही सूख जाता है, रिवाइव नहीं हो पाता है। तो इस तरह की प्रॉब्लम ना आए तो हमें इन बातों का ध्यान रखना है। मिट्टी सही से बनाएं। जब हमारा प्लांट छोटा रहता है तो हमें ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत होती है। जब जड़ें उसकी मजबूत हो जाती हैं तो थोड़ी बहुत जो परेशानियां होती हैं उनसे कोई ख़ास फर्क नहीं पड़ता है, अपने आप शॉर्टेड हो जाती हैं वो सारी। देखिए मैंने मिट्टी को अच्छे से मिला लिया है। अब इस होल को हम मिट्टी के ठीकरी से कवर कर देंगे। देखिए ढेर सारे रखते हैं। मिट्टी हमारी देखें कितनी बढ़िया और पोरस मिट्टी बन के तैयार है। 12 इंच का गमला काफ़ी है, इसमें आपको 2-3 सालों तक कोई दिक्कत नहीं होगी। और इस प्लांट को आपको बुशी अगर बनाना है तो ऊपर से इसकी पिंचिंग करते रहें। दिखाती हूँ अभी कैसे पिंचिंग करना है। पहले मैं प्लांट लगा लूँ। जड़ों को कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है हमें, क्योंकि नीचे से देखें ये जड़ें खुली हुई हैं तो ये अपने आप मिट्टी को पकड़ लेंगी। क्योंकि जो बिगिनर होते हैं वो अगर जड़ों को खोल देते हैं तो कभी-कभी ऐसा होता है कि वो संभाल नहीं पाते अपने प्लांट को और दिक्कत हो जाती है। अभी मौसम बहुत अच्छा है इसलिए हमें ये सब कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अक्टूबर का मंथ है और इस समय बहुत अच्छी ग्रोथ इसमें होगी। आप अगर ध्यान से देखें तो देखें न्यू शूट्स निकल रहे हैं। ये जो नए नए लीव्स हैं, जब इस तरह से न्यू शूट्स निकलने लगते हैं तो आप समझें कि आपका प्लांट स्ट्रेस से बाहर आ चुका है और लगाने के लिए बिल्कुल तैयार है। इसलिए जब भी नर्सरी से प्लांट लाएं तो उसे 10-15 दिन के लिए जरूर छोड़ें। ये प्लांट लग के तैयार हो गया है और हमें इसे अभी धूप में ही रखना है और इसके लिए मुश्किल से 3 से 4 घंटे की धूप ही सफिशिएंट है। जो लोग बालकनी में रहते हैं और उनके यहाँ बहुत कम धूप आती है वो भी इस प्लांट को लगा सकते हैं। और इस प्लांट के पत्ते को आपको ये चाहे हरी हरी भी आप यूज़ कर सकते हैं और जब ये सूख जाए तो इन पत्तियों को संभाल के रख लें किचन में डब्बे में और इसका इस्तेमाल करें। और अगर आप चाहते हैं, देखें इनका मेडिसिनल वैल्यू भी बहुत ज़्यादा है। अगर आप चाहते हैं तो आप खाली पेट इन पत्तियों का 2-3 पत्तियां आप ले लें, उसका काढ़ा बना के भी आप पी सकते हैं। वो इतना फ्लेवर, आजकल जो ये ग्रीन टी आप लोग पीते हैं खरीद खरीद के इतनी महंगी, तो आप इन चीज़ों का इस्तेमाल करें। इसे अगर लगाएंगे तो 5 फ्लेवर आपको एक साथ आपके डिश में भी आपको उससे बेनिफिट मिलेगा और आप अपने स्वास्थ्य के लिए भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। देखें, ये प्लांट हमने लगा तो लिया, लेकिन सालों भर ये हमारे गार्डन में बने रहें इसके लिए कुछ सावधानियां भी हमें बरतनी है। सबसे पहली बात, हर महीने इसको खाद नहीं देना है। आप मानसून के टाइम में इसको फर्टिलाइज करेंगे और जब स्प्रिंग का सीजन आएगा, जब इस तरह से आपको इसमें न्यू शूट्स निकलने लगे, तब आपको इसमें फर्टिलाइज इसको करना है। और फर्टिलाइजर में भी इसको कोई भी एक्स्ट्रा खाद देने की जरूरत नहीं है। आप सिर्फ काउडंग कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट डालेंगे, 2 मुट्ठी 3 मुट्ठी इसके प्लांट की हाइट और इसके एज के अकॉर्डिंग आप इसमें डाल दें। छोटा है तो एक आध मुट्ठी से काम चल जाएगा। और जब बड़ा प्लांट आपका, जैसे मान लें कि ये इतना बड़ा गमला है, तो इसमें 250 ग्राम के करीब आप डाल देंगे तो साल में सिर्फ 2 बार, 2 से मैक्सिमम 3 बार आप इसमें फर्टिलाइजेशन करेंगे और आपका ये प्लांट बहुत अच्छे तरह से चलता रहेगा। उसके बाद पेस्ट की बात कर लेते हैं। इसमें चूंकि इसका एरोमा बहुत स्ट्रांग होता है, इसलिए इसमें पेस्ट अटैक बहुत कम देखने को मिलते हैं। हो सकता है कि स्प्रिंग के टाइम में जब इसके न्यू लीव्स निकलें तब आपको कोई एक आध पेस्ट अगर दिखता है तो आप नीम ऑयल का स्प्रे इस पे कर सकते हैं। अदरवाइज इस पे कीड़े बैठने से कतराते हैं, इसकी लीफ को खाने से बचते हैं, तो आपको बहुत कम देखने को मिलेगा। और ज़्यादा इसमें अगर कुछ आपको दिखता है, जैसे स्पाइडर हो सकता है कि वो ग्रीनरी और ठंडी जगह मिलने से वो इसमें जाले बना लेते हैं, तो इसके लिए एक चीज़ है कि आप, चूंकि ये ट्रॉपिकल क्लाइमेट का प्लांट है, इसलिए आप इसको रोज शावर कर दें तो ये प्लांट बहुत खुश रहेगा। और शावरिंग करने से 2-3 और बेनिफिट होते हैं। वो ये है कि इसमें कीड़े नहीं बैठेंगे, और दूसरा है कि इसको वो ह्यूमिडिटी वाला क्लाइमेट फील होता है। सुबह शाम अगर हल्का सा पानी का छींटा मार दें तो प्लांट बहुत खुश रहता है, हैप्पी रहता है और नेचुरल है कि प्लांट हेल्दी रहेगा आपका। उसके बाद बस 2-3 चीज़ों का आपको और ध्यान रखना है और कुछ इन्फॉर्मेशन भी इसके बारे में दे दूं कि प्रूनिंग कब करनी है। तो प्रूनिंग का टाइम आप स्प्रिंग से पहले करें प्रूनिंग, क्योंकि उस समय इसमें नए नए शूट्स निकलते हैं, नए नए ब्रांचेस निकलते हैं, तो उस वक्त प्रूनिंग करेंगे तो आपका प्लांट बहुत जल्दी घना हो जाएगा। और आपको किस मंथ में प्रूनिंग करने से बचना चाहिए, तो वो है मानसून। मानसून के सीजन में प्रूनिंग करने से बचें, अदरवाइज डाईबैक की समस्या हो सकती है। और इसके अलावा बस आप अगर मॉडरेट क्लाइमेट में रहते हैं तो कुछ कहने ही नहीं, क्योंकि उसमें ये बहुत आराम से चलेंगे, प्लांट स्ट्रेस में बहुत कम आएगा। लेकिन जैसे मैं रहती हूँ, मैं मेरे जैसा क्लाइमेट पूरे नॉर्थ इंडिया में तकरीबन तकरीबन है, तो वैसी स्थिति में बहुत ज़्यादा ठंड और बहुत ज़्यादा हार्श सनलाइट जिस समय मई जून का मंथ होता है, उसमें बस अपने प्लांट को थोड़ा सा केयर कर लें, थोड़ा शेडी प्लेस में डाल दें बस। कहा जाता है कि जब ये प्लांट आप लगाते हैं उसके 6 महीने से 1 साल के बाद आप इसके पत्तों का इस्तेमाल कर सकते हैं खाने में, क्योंकि उसमें न्यूट्रिशन वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है और उसका जो अरोमा होता है वो भी कुछ उभर के आता है। और 3 से 4 साल की जब इसकी उम्र हो जाएगी उसके बाद इसमें फ्लावरिंग होती है और बेरियों जैसे छोटे छोटे गुच्छे में फ्रूट्स लगते हैं। वो फ्रूट्स जब पक जाते हैं तो वो कुछ गोल मिर्च के दाने के जैसे दिखने लगते हैं, ब्राउन कलर के हो जाते हैं। उन बेरियों का भी इस्तेमाल आप एज अ गरम मसाला कर सकते हैं। ये इस प्लांट की खासियत है कि आप इसके लीव्स, इसकी टहनियाँ और इसके फ्रूट, इन तीनों का इस्तेमाल अपने खाने में, अपने डिशेस में कर सकते हैं। तो जब आपका प्लांट बड़ा हो जाता है और आप इसकी प्रूनिंग करते हैं तो जितने भी इसके ब्रांच कट होते हैं या पत्तियां आप तोड़ते हैं उन सबको शेड में सुखा लें और एयर टाइट कंटेनर में भर के रख लें, तो देखेंगे आप सालों साल आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल बटन को जरूर दबाएं। Live nature, love nature. Thank you.